हेलो फ्रेंड्स, मैं एक बार फिर से आपके लिए अपने चैनल का एक नया वीडियो लेकर आया हूँ, जो कि Rhonda Byrne की किताब The Secret पर आधारित है। Rhonda Byrne ने हमें अपनी इस किताब में आकर्षण के नियम यानी कि Law of Attraction के बारे में बताया है। आकर्षण के नियम को उन्होंने रहस्य का नाम दिया है। इस किताब को लिखने से पहले बहुत से लोग आकर्षण के नियम के बारे में जानते थे, लेकिन इसके बारे में आम लोगों को जानकारी नहीं थी। Rhonda Byrne ने जब अपने जीवन में आकर्षण के नियम को अपनाया तो उनकी जिंदगी ही पूरी तरह से बदल गई। उन्होंने सोचा कि अगर वह इस नियम के बारे में पूरी दुनिया को बताएंगी तो लोगों को बहुत फायदा हो सकता है और उनकी भी जिंदगी बदल सकती है। इसलिए उन्होंने इस नियम पर एक फिल्म बनाई जिसका नाम है The Secret, और उसके बाद The Secret किताब भी लिखी। हमारा ये वीडियो उन्हीं की इस किताब पर आधारित है। दोस्तों, इस वीडियो समरी को मैंने तीन पार्ट के वीडियो सीरीज में डिवाइड किया है। अपने इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आखिर आकर्षण का नियम यानी कि Law of Attraction क्या होता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस बुक के पहले पार्ट से। दोस्तों, सृष्टि के नियम हम सबके लिए बराबर हैं। आप चाहे भारत में रहते हो, अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में या दुनिया के किसी भी देश में, सृष्टि के नियम हम सबके लिए एक हैं। हम सब एक ही नियम और एक ही शक्ति के साथ काम करते हैं और वह नियम है आकर्षण का नियम, जिसे अंग्रेजी में Law of Attraction भी कहते हैं। आकर्षण का नियम ही वो रहस्य है जो Rhonda Byrne पूरी दुनिया के साथ शेयर करना चाहती हैं। आपके जीवन में जो कुछ भी हो रहा है उसे आप अपने जीवन में आकर्षित कर रहे हैं। आप हर चीज को अपने विचार और अपने दिमाग में बसी हुई तस्वीरों के माध्यम से आकर्षित करते हैं। आप जो भी सोचते हैं और जो भी तस्वीरें अपने दिमाग में रखते हैं उन्हें आप अपने जीवन में आकर्षित करते हैं। इतिहास के कामयाब लोगों ने कहीं ना कहीं अपने काम में आकर्षण के नियम का जिक्र किया है। इतिहास के सभी धर्मों में इसका जिक्र अपनी कहानियों और ग्रंथों में किया है। दुनिया में सबसे अधिक दौलतमंद लोगों ने दौलत कमाने के लिए आकर्षण के नियम का इस्तेमाल किया है। वह अपने मन में दौलत और प्रचुरता के बारे में सोचते हैं और कोई भी विपरीत विचार अपने मन में नहीं आने देते। उनके दिमाग में सर्वाधिक विचार दौलत के ही होते हैं, जिसके कारण वह अपने जीवन में बहुत सारी दौलत आकर्षित करने में कामयाब होते हैं। आकर्षण का नियम आपके मन में प्रबल विचारों पर काम करता है। आकर्षण का नियम कहता है कि जिस तरह के विचार आप अपने मन में सोचेंगे उसी तरह के विचारों को अपने जीवन में आकर्षित करेंगे। अगर आप सकारात्मक विचार सोचेंगे तो अपने जीवन में सकारात्मक विचारों वाले लोगों और सकारात्मक परिस्थितियों को आकर्षित करेंगे। अगर आप अपने मन में हमेशा नकारात्मक विचार रखेंगे तो नकारात्मक विचारों वाले लोगों को अपनी ओर आकर्षित करेंगे। आपका वर्तमान जीवन आपके बीते हुए समय के विचारों का ही परिणाम है। आप जो बातें सबसे ज्यादा सोचते हैं उन्हीं को अपने जीवन में आकर्षित करते हैं। आप यह जान सकते हैं कि अपने जीवन के हर क्षेत्र के बारे में आपके प्रबल विचार क्या हैं। अगर आपके जीवन का कोई हिस्सा खराब चल रहा है तो उसके बारे में अपने विचारों को बदलकर आप उसे ठीक कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने जीवन के किसी भी हिस्से को आसानी से बदल सकते हैं। हमारे विचारों की एक फ्रीक्वेंसी होती है और जब भी आप अपने मन में कोई विचार सोचते हैं तो वह एक सिग्नल की तरह सृष्टि में जाता है और आकर्षण के नियम से उसी फ्रीक्वेंसी के लोगों, कार्यों और परिस्थितियों को हमारे जीवन में आकर्षित करता है। सृष्टि में जाने वाली हर चीज अपने स्रोत के पास लौट आती है और अपने विचारों के स्रोत आप ही हैं। इसलिए सृष्टि में जाने वाले आपके विचारों के सिग्नल किसी न किसी रूप से दोबारा आपके पास ही लौट आते हैं। जिस फ्रीक्वेंसी के विचार आप अपने मन में सोचते हैं, उसी फ्रीक्वेंसी के विचारों वाले लोगों को अपने जीवन में आकर्षित करते हैं, उसी फ्रीक्वेंसी वाली घटनाओं को आकर्षित करते हैं। आपको अपने जीवन में उसी फ्रीक्वेंसी की परिस्थितियाँ और परिणाम मिलते हैं। दोस्तों, अगर आप प्रचुरता का विचार करेंगे और सोचेंगे तो प्रचुरता को जीवन में आकर्षित करेंगे। प्रचुरता का मतलब है प्रॉस्पेरिटी। अगर आप किसी पुराने दोस्त के बारे में सोचेंगे तो उसे अपने जीवन में आकर्षित करेंगे। ठीक उसी तरह अगर आप किसी खास किताब के बारे में सोचेंगे तो उसे आकर्षित करेंगे। अब सवाल यह उठता है दोस्तों कि अगर केवल सोचने से ही व्यक्ति सब कुछ पा सकता है तो हर कोई अपने सपनों की जिंदगी क्यों नहीं जी रहा? दोस्तों, हम इंसानों के जीवन की सबसे बड़ी समस्या यही है कि हम उन चीज़ों के बारे में ज़्यादा सोचते हैं जो हम अपने जीवन में नहीं चाहते। आपने लोगों को कहते हुए सुना होगा कि मैं ऑफिस के लिए लेट नहीं होना चाहता, मैं अकेला नहीं रहना चाहता, मैं परीक्षा में फेल नहीं होना चाहता और मैं ये गाड़ी नहीं खरीदना चाहता। लोग ऐसी बातें इसलिए कहते हैं क्योंकि वह ऐसा अपने मन में सोचते हैं। वह अपने जीवन में यह सब कुछ नहीं चाहते, लेकिन वह अपने बारे में ऐसा ही सोचते हैं और ऐसा ही बोलते हैं। असल में ऐसा सोचने से और बोलने से वह उन्हीं बातों को अपने जीवन में आकर्षित कर रहे होते हैं। आकर्षण का नियम केवल आपके प्रबल विचारों पर बड़ी सटीकता से काम करता है। दोस्तों, अब मैं आपको आकर्षण के नियम के कुछ उदाहरण बताता हूँ। पहला उदाहरण, जब आप कई बार ऑफिस के लिए लेट होते हैं तो रोज ऑफिस जाते हुए अपने मन में सोचते हैं कि आज मैं लेट नहीं होना चाहता, तो सृष्टि इसे कुछ इस तरह से सुनती है, मैं रोज लेट होना चाहता हूँ, और वह आपके रास्ते में ऐसी रुकावटें पैदा करती हैं जिससे कि आप रोज लेट हो जाते हैं। दूसरा उदाहरण, जब कोई व्यक्ति आपके साथ बदतमीजी करता है तो आप बुरा महसूस करते हैं और ऐसा सोचते हैं कि वह व्यक्ति बदतमीज है। उस व्यक्ति के बारे में आपका विचार इसी तरह सृष्टि में जाता है और जब आप कहते हैं कि मैं नहीं चाहता कि वह व्यक्ति मुझसे बदतमीजी करे, तो सृष्टि इसे कुछ इस तरह से सुनती है, मैं चाहता हूं कि वह व्यक्ति मुझसे बदतमीजी करे और उसके अलावा और भी लोग मुझसे बदतमीजी करें, और आपके साथ ठीक वैसा ही होता है। तीसरा उदाहरण, जब आप ऐसा सोचते हैं कि यह काम बहुत मुश्किल है, मैं इसे नहीं कर सकता, तो सृष्टि उसे कुछ इस तरह से सुनती है, मैं और भी ऐसे ही काम चाहता हूँ जो मुश्किल हैं और मैं नहीं कर सकता, और आप मुश्किल कामों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। चौथा उदाहरण, जब आप किसी बीमारी से परेशान होते हैं और दुखी होते हैं तो अपने आप से कहते हैं कि मैं बीमार नहीं होना चाहता, तो सृष्टि इसे कुछ इस तरह से सुनती है, मैं बीमार होना चाहता हूँ और इससे भी ज्यादा बीमार होना चाहता हूँ, और आपके साथ ठीक वैसा ही होता है। अगर आप ऐसा सोचते हैं कि आप आकर्षण के नियम को नहीं समझते और यह काम नहीं करता तो आप बिल्कुल गलत हैं, क्योंकि आप शायद गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत को नहीं समझते। लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि गुरुत्वाकर्षण आप पर लागू नहीं होता। गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत से ही आप जमीन पर टिके हैं। ठीक उसी तरह आपके जीवन पर आकर्षण का नियम लागू होता है, चाहे आप इसे समझते हो या नहीं। आप अपने जीवन में जिन चीजों पर ध्यान लगाते हैं, आकर्षण का सिद्धांत आपको परिणाम के रूप में वही सब कुछ वापस कर देता है। आकर्षण के सिद्धांत का उपयोग करके आप अपने जीवन की हर परिस्थिति और परिणाम को बदल सकते हैं। आकर्षण के सिद्धांत के बारे में सुनकर ज्यादातर लोग अपने नकारात्मक विचारों यानी नेगेटिव विचारों को लेकर भयभीत हो जाते हैं कि वह तो ज्यादातर नेगेटिव विचार सोचते हैं, लेकिन खुशी की बात यह है कि एक सकारात्मक विचार यानी कि पॉजिटिव विचार एक नकारात्मक विचार से सैकड़ों गुना शक्तिशाली होता है। इसलिए आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। जब आप अपने मन में लगातार लंबे समय तक नकारात्मक विचार रखते हैं, तब जाकर कहीं आपके जीवन में कुछ नकारात्मक होता है। इसलिए आपको अपने मन में आने वाले नकारात्मक विचारों के बारे में चिंता नहीं करनी चाहिए। आप फैसला कीजिए कि आज से आप केवल सकारात्मक विचार ही सोचेंगे, यानी कि अपने जीवन में सिर्फ पॉजिटिव ही सोचेंगे। दोस्तों, आज आपकी जिंदगी जैसी भी है, अच्छी या बुरी, उसे आपने ही आकर्षित किया है। यहाँ तक कि आपके जीवन से आपको जो शिकायतें हैं उन्हें भी आपने ही आकर्षित किया है। दोस्तों, आप मेरी बात पर यकीन नहीं करेंगे और मन ही मन सोच रहे होंगे कि मैंने इस कार हादसे को आकर्षित नहीं किया, मैंने अपने खराब बॉस को आकर्षित नहीं किया, मैंने अपने परिवार के झगड़े को आकर्षित नहीं किया। लेकिन मैं सीधे-सीधे आपसे यही कहूंगा कि अपनी नकारात्मक परिस्थितियों को आपने ही आकर्षित किया है। इस बात को स्वीकार करना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन एक बार आपने इससे स्वीकार कर लिया तो यह जिंदगी बदलने वाली बात हो जाएगी। तो फिर यहाँ मैं आपको एक ज़रूरी बात बताना चाहता हूँ। आकर्षण का नियम यह नहीं कहता कि जो भी आप अपने मन में सोचेंगे आपके जीवन में वही होगा। आकर्षण का नियम कहता है कि जो भी विचार आप अपने मन में सोचेंगे उन विचारों की एक फ्रीक्वेंसी होती है। आप अपने जीवन में उन्हीं लोगों, परिस्थितियों और परिणामों को आकर्षित करेंगे जिनकी फ्रीक्वेंसी आपके विचारों की फ्रीक्वेंसी से मैच होगी। दोस्तों, कुछ लोग सोचते हैं कि अब उन्हें अपने विचारों पर नजर रखनी होगी, लेकिन एक रिसर्च के मुताबिक व्यक्ति के दिमाग में एक दिन में साठ हजार विचार आते हैं। इतने विचारों पर नजर रखना एक बहुत मुश्किल काम है।
इसलिए हमारे पास एक आसान तरीका है यह जानने के लिए कि हमारे विचार सही हैं या गलत, और वह तरीका है हमारी भावनाएँ, जिन्हें हम अंग्रेजी में फीलिंग्स भी कहते हैं। अपनी भावनाओं से आप जान सकते हैं कि आप क्या सोच रहे हैं और सही सोच रहे हैं या गलत। हमारी भावनाएँ दो तरह की होती हैं, अच्छी भावनाएँ और बुरी भावनाएँ। अच्छी भावनाओं में आप अच्छा महसूस करते हैं और बुरी भावनाओं में आप बुरा महसूस करते हैं। जब आप अच्छा महसूस कर रहे होते हैं तो समझ लीजिए कि आप सही रास्ते पर हैं और आप अपने जीवन में उन परिस्थितियों को आकर्षित करेंगे जो आपको और भी अच्छा महसूस करवाएँगी। प्यार, उमंग, खुशी और आभार व्यक्त करना अच्छी भावनाओं के कुछ उदाहरण हैं। जब आप बुरा महसूस करते हैं तो आप गलत रास्ते पर होते हैं और आप और भी बुरी परिस्थितियों को अपने जीवन में आकर्षित करेंगे। गुस्सा, निराशा, पछतावा और शिकायत करना बुरी भावनाओं के कुछ उदाहरण हैं। दोस्तों, हम सबने अपने जीवन में ऐसे दिन देखे हैं जब एक के बाद एक सब कुछ गलत हो रहा होता है। यह सब केवल एक ही विचार से शुरू होता है, चाहे आपको उसकी जानकारी हो या नहीं। एक खराब विचार और खराब विचारों को आकर्षित करता है, जिससे उनकी फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है और आपके जीवन में कुछ न कुछ बुरा घटित होता है। जब आप उस बुरी घटना पर प्रतिक्रिया करते हैं तो और भी बुरी घटनाओं को अपने जीवन में आकर्षित करते हैं। जैसे जैसे आपके जीवन में कुछ बुरा होता रहता है, वैसे वैसे आप उन घटनाओं पर प्रतिक्रिया करते रहते हैं और बुरा महसूस करते हैं, जो आपके जीवन में और भी बुरी घटनाओं को आकर्षित करता रहता है। और इस तरह यह सिलसिला चलता रहता है जब तक कि आप अपने विचारों की फ्रीक्वेंसी को बदलते नहीं हैं। आपको अपने विचारों की फ्रीक्वेंसी को बदलना होगा और नकारात्मक विचारों की बजाय सकारात्मक विचार सोचने होंगे। दोस्तों, अगर आप अपनी ज़िंदगी को बदलना चाहते हैं तो आप अपने विचारों को आज से ही बदल सकते हैं। जैसे कि माइकल बर्नार्ड, जो कि एक आध्यात्मिक गुरु हैं, उन्होंने हमें अपने विचारों को और जीवन को बदलने के लिए एक उपाय बताया है। माइकल बर्नार्ड कहते हैं कि आप सेहतमंद महसूस करना शुरू करें, आप दौलतमंद महसूस करना शुरू करें, आप महसूस करें कि आपके चारों ओर प्यार ही प्यार है, चाहे असल में यह सब ना भी हो, तो आप देखेंगे कि प्रकृति आपके विचारों पर प्रतिक्रिया करेगी और आपको वही सब देगी जो आप सोच रहे हैं और महसूस कर रहे हैं। इस तरह से अपने विचारों को बदलकर आप अपने जीवन में मिलने वाले परिणामों को भी बदल सकते हैं। इस तरह से अपने विचारों को बदलकर आप अपने जीवन में मिलने वाले परिणामों को भी बदल सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कि इस रहस्य का इस्तेमाल कैसे करें। दोस्तों, अब मैं आपको बताऊँगा कि आप अपने जीवन में रहस्य को कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं और इस सिद्धांत को कैसे फॉलो कर सकते हैं। लेखिका ने अपनी पुस्तक The Secret में एक रचनात्मक प्रक्रिया बताई है, जिसका इस्तेमाल करके आप अपने जीवन में कुछ भी प्राप्त कर सकते हैं और कुछ भी बन सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि रचनात्मक प्रक्रिया को किस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है। पहला स्टेप है आस्क। रचनात्मक प्रक्रिया में आपका सबसे पहला कदम है मांगना।
आप जो भी अपने जीवन में चाहते हैं, अपने मन में वह चीज़ और सृष्टि से मांगिए। इसके लिए सबसे पहले आपको ध्यान से सोचना होगा कि आप क्या चाहते हैं। जब भी आप किसी से कुछ मांगते हैं तो सृष्टि उसका जवाब ज़रूर देती है और सृष्टि हमेशा यही जवाब देती है, आपकी इच्छा ही मेरा आदेश है। आप जो भी चाहते हैं उसे एक कागज़ पर वर्तमान काल में लिखिए। दोस्तों, यह ज़रूरी है कि आप जो भी चाहते हैं उसे भविष्य काल में नहीं, केवल वर्तमान काल में ही लिखें। मान लीजिए कि आप BMW गाड़ी खरीदना चाहते हैं तो आपको ऐसा नहीं लिखना कि एक दिन मैं BMW गाड़ी लूँगा, बल्कि आपको इस तरह से लिखना है कि मेरे पास BMW गाड़ी है, या फिर आप इस तरह से लिख सकते हैं कि मैं बहुत खुश और शुक्रगुजार हूँ कि मेरे पास BMW गाड़ी है। आप अपनी किसी भी ख्वाहिश को इस तरह से कागज़ पर लिख सकते हैं। दोस्तों, मांगना रचनात्मक प्रक्रिया का पहला स्टेप है, लेकिन इसके लिए आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि आप जो भी चाहते हैं उसके बारे में आप स्पष्ट हैं। आप इस तरह से नहीं कह सकते कि मैं पैसे कमाना चाहता हूँ। आपको स्पष्ट रहना होगा कि आप कितने पैसे कमाना चाहते हैं। आप ऐसा नहीं कर सकते कि गाड़ी खरीदना चाहता हूँ। आपको स्पष्ट होना होगा कि आप कौन सी गाड़ी का कौन सा मॉडल खरीदना चाहते हैं और उस गाड़ी की कीमत क्या है। अगर आप स्पष्टता से नहीं मांगेंगे तो आकर्षण का नियम आपको अपनी मनचाही चीज़ नहीं दे सकता। अगर आप यूनिवर्स में मिक्स्ड सिग्नल भेजेंगे तो आपको परिणाम भी मिक्स्ड ही मिलेगा। आप जो भी चाहते हैं आपको वह सृष्टि से केवल एक ही बार मांगना है। मांगने की प्रक्रिया किसी रेस्टोरेंट में जाकर मेन्यू कार्ड से ऑर्डर देने जैसी है। आप एक बार वेटर को ऑर्डर देने के बाद उस ऑर्डर को दोबारा नहीं देते क्योंकि आपको विश्वास होता है कि वेटर आपका ऑर्डर लेकर आएगा। ठीक उसी तरह आप सृष्टि से एक चीज़ केवल एक ही बार मांगें। अगर आप बार बार एक ही चीज़ सृष्टि से मांग रहे हैं तो इसका मतलब है कि आपको सृष्टि पर विश्वास नहीं है। इसलिए पहले अपने मन में स्पष्ट करें कि आप क्या चाहते हैं। उसके बाद सृष्टि से मांगने के लिए उस चीज़ की अपने दिमाग में स्पष्टता से कल्पना करें। दूसरा स्टेप है बिलीव। रचनात्मक प्रक्रिया में दूसरा कदम है विश्वास करना। रचनात्मक प्रक्रिया में किसी भी चीज़ को सृष्टि से मांगने के बाद आपको यकीन करना होगा कि वह चीज़ आपकी हो चुकी है। मांगने के बाद आपको उस चीज़ की चिंता नहीं करनी चाहिए कि वह आपको कैसे मिलेगी। आपको सृष्टि पर अटूट विश्वास करना है कि सही समय आने पर वह आपको आपकी मनचाही चीज़ दे देगी। दोस्तों, जब आप कोई भी चीज़ सृष्टि से मांगते हैं और विश्वास करते हैं कि वह आपको मिल चुकी है तो पूरी सृष्टि सक्रिय होकर आपके सपने को साकार करने में लग जाती है। दोस्तों, रचनात्मक प्रक्रिया में आपको एक बात का खास ध्यान रखना होगा। रचनात्मक प्रक्रिया के दौरान सृष्टि से कुछ भी मांगने के बाद आपको ऐसा बिल्कुल नहीं सोचना चाहिए कि आपकी मनचाही चीज़ अभी तक आपको नहीं मिली है, क्योंकि ऐसा करने से सृष्टि को यह सिग्नल जाता है कि आपके पास वह चीज़ नहीं है और सृष्टि उसी पर अमल करती है। दूसरी ओर जब आप रचनात्मक प्रक्रिया में इस तरह से सोचते हैं कि आपकी मनचाही चीज़ आपको मिल चुकी है तो सृष्टि उस पर अमल करती है और आपकी मनचाही चीज़ आपको दे देती है।
जब आप घर या नई गाड़ी की बुकिंग करते हैं तो आप यकीन करते हैं कि कुछ ही देर में आपका घर या आपकी गाड़ी आपको मिलने वाली है। आप अपने घर या गाड़ी की दोबारा बुकिंग नहीं करते क्योंकि आपको विश्वास होता है कि एक बार बुकिंग करने पर वह कुछ ही दिनों में आपको मिल जाएगी। सृष्टि से कुछ भी मांगना एक घर या गाड़ी की बुकिंग करने जैसा ही है। मांगने के बाद आपको पूरा विश्वास होना चाहिए कि सही समय पर वह चीज़ आपको मिल जाएगी। जब आप पूरा विश्वास करते हैं तो यह सृष्टि सभी परिस्थितियों, लोगों और घटनाओं को ज़बरदस्त तरीके से प्रेरित कर देती है ताकि आपकी मनचाही चीज़ आप तक पहुँच जाए। इतिहास के कामयाब लोग किसी लक्ष्य को निर्धारित करने से पहले यह बिल्कुल नहीं सोचते थे कि वह उसे कैसे हासिल करेंगे। वह बस इतना जानते थे कि उन्हें वह लक्ष्य हासिल करना है।
दोस्तों, इन वीडियोस को आप तक लाने में हमें बहुत मेहनत और बहुत ज़्यादा समय लगता है। तो अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल ब्रेन बुक को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए तो उन पर लाइक, शेयर या कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और बेल आइकन को दबाना तो बिल्कुल ही नहीं। आपका प्रोत्साहन हमें और ऐसे वीडियोस को आप तक लाने में मदद करेगा।
तीसरा स्टेप है रिसीव। रचनात्मक प्रक्रिया का तीसरा कदम है पाना। आप सृष्टि से जो भी चाहते हैं उसके बारे में अच्छी भावनाएँ महसूस करें। ठीक उसी तरह महसूस करें जैसे आप उसे पाने के बाद करते। रचनात्मक प्रक्रिया में खुश रहना और अच्छा महसूस करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अच्छा महसूस करने से आप खुद को उसी फ्रीक्वेंसी पर रखते हैं जिस फ्रीक्वेंसी पर आपकी मनचाही चीज़ होती है। आकर्षण के नियम के अनुसार वही दो चीज़ें करीब आती हैं जो एक ही फ्रीक्वेंसी पर होती हैं। सबसे पहले आप किसी चीज़ को सृष्टि से मांगते हैं, उसके बाद यकीन करते हैं कि आप उसे पा सकते हैं और उसके बाद उसे पाने के लिए अच्छा महसूस करते हैं। किसी भी चीज़ को पाने का सबसे आसान तरीका यह है कि आप बिल्कुल वैसा ही महसूस करें जैसा आप उसे पाने के बाद करते। जब आप अच्छा महसूस करते हैं तो आप पाने की फ्रीक्वेंसी पर होते हैं, इसलिए उस चीज़ के बारे में अच्छा महसूस करें जो आप चाहते हैं और आप जल्द ही उसे पा लेंगे। आकर्षण का नियम, इसकी शिक्षा और इसके अभ्यास का मतलब यह पता लगाना है कि आप अपनी मनचाही चीज़ को पाने की भावनाएँ किस तरह उत्पन्न करते हैं। अपनी मनचाही चीज़ की भावनाएँ उत्पन्न करने के लिए आप जो कर सकते हैं आपको करना चाहिए। उदाहरण के तौर पर अगर आप अपनी मनपसंद गाड़ी खरीदना चाहते हैं तो आज ही जाकर उसे टेस्ट ड्राइव करें। अगर आप नया घर खरीदना चाहते हैं तो उस घर को देखने जाएँ, उसके भीतर जाएँ और उसे पाने की भावना जगाने के लिए जो कर सकते हैं वह करें। दोस्तों, कई बार आपको अपनी मनचाही चीज़ पाने के लिए कोई काम भी करना पड़ता है। अगर आप नहीं जानते कि उसे पाने के लिए आपको क्या काम करना है तो सृष्टि आपको रास्ता दिखाएगी। आपको वह काम करने का मौका मिलेगा और उसी मौके पर आपको वह काम करना होगा। अगर आप सही भावनाएँ महसूस करते हैं तो सृष्टि आपको हमेशा आपके और आपकी मनचाही चीज़ के बीच में सबसे छोटा और सबसे तालमेल वाला रास्ता दिखाती है।
दोस्तों, जैसे कि आप रचनात्मक प्रक्रिया को पूरी तरह समझ चुके हैं तो अब आप उसे अपने जीवन के हर क्षेत्र में इस्तेमाल कर सकते हैं। आप जो भी पाना चाहते हैं वह पा सकते हैं और जो भी बनना चाहते हैं वह बन सकते हैं। तो चलिए अब हम अपने जीवन के मुख्य हिस्सों में आकर्षण के नियम और रचनात्मक प्रक्रिया का इस्तेमाल करना सीखें। रहस्य और आपका शरीर। दोस्तों, अब हम रचनात्मक प्रक्रिया का इस्तेमाल उन लोगों के लिए करेंगे जिनका वज़न ज़्यादा है और जो अपना वज़न कम करना चाहते हैं। जिन लोगों का वज़न ज़्यादा है, उन लोगों के लिए सबसे पहले यह समझना ज़रूरी है कि जब तक वे वज़न कम करने पर अपना ध्यान केंद्रित करेंगे, तब तक वह यह वज़न नहीं कम कर पाएँगे। आपने देखा होगा कि आज के युग में बहुत से लोग अपना वज़न कम करने के लिए डाइटिंग करते हैं। डाइटिंग करते हुए उनका ध्यान वज़न कम करने पर ही रहता है और यही कारण है कि डाइटिंग कामयाब नहीं होती। जब तक आप वज़न कम करने पर ध्यान देंगे, तब तक आप वज़न कम करने की ओर ही आकर्षित होते रहेंगे। आप कितनी भी कोशिश कर लें, अपना वज़न कम नहीं कर पाएँगे। सृष्टि आपके लिए वज़न कम करने के और भी कारण देगी, क्योंकि आपका ध्यान वज़न कम करने पर ही केंद्रित है। दूसरी बात यह है कि जिन लोगों का वज़न ज़्यादा है, वह उनके विचारों की वजह से है। उनके मन में यह बात गहराई से बैठ गई है कि उनका वज़न ज़्यादा है। जब भी वह अपने शरीर के बारे में सोचते हैं तो यही सोचते हैं कि उनका वज़न ज़रूरत से ज़्यादा है और सृष्टि उन्हें जवाब देती है, आपकी इच्छा ही मेरा आदेश है और उनके वज़न को ज़्यादा बनाए रखती है। भले ही डॉक्टर उन्हें बताते हैं कि उनके थायराइड ग्रंथि के धीमे होने की वजह से उनका वज़न ज़्यादा है, उनका मेटाबॉलिज्म धीमा है, लेकिन असल में यह सब मोटापे के बारे में सोचने के बहाने हैं। यह विचार हमारे अपने नहीं है, बल्कि हमें डॉक्टरों से और दूसरे लोगों से सुनने को मिलते हैं और हम उन्हें बिना सोचे समझे अपना लेते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि ज़्यादा खाना खाने से या ज़्यादा कैलोरी से उनका वज़न बढ़ता है, लेकिन यह सब केवल उनकी सोच है, क्योंकि वह ऐसा सोचते हैं कि ज़्यादा खाने से उनका वज़न बढ़ता है, इसलिए सृष्टि उन्हें कहती है, आपकी इच्छा ही मेरा आदेश है, और कम खाना खाने पर भी उनका वज़न ज़्यादा ही रहता है। भोजन तब तक आपका वज़न नहीं बढ़ा सकता जब तक आप उसके बारे में ऐसा सोचते नहीं हैं। खाना खाने से आपका वज़न तभी बढ़ता है जब आप कुछ भी खाते समय यही चिंता करते हैं और महसूस करते हैं, यह खाने से मेरा वज़न तो नहीं बढ़ जाएगा। जो दुबले पतले होते हैं और बड़े गर्व से कहते हैं कि मैं चाहे कितने भी खा लूँ, लेकिन मेरा वज़न हमेशा नॉर्मल रहता है और हमेशा मैं फिट रहता हूँ, तो सृष्टि उनसे कहती है, आपकी इच्छा ही मेरा आदेश है, और उनके वज़न को नॉर्मल ही रखती है चाहे वह कुछ भी खा लें। आपकी इच्छा को पूरा होने में कितना समय लगता है? Rhonda Byrne की किताब The Secret में डॉक्टर जो विटैल कहते हैं कि आपकी इच्छा को पूरा होने में जितना भी समय लगेगा उसके लिए कोई नियम पुस्तिका नहीं है। आपकी इच्छा जल्द पूरी हो सकती है और उसमें समय भी लग सकता है। यह सब आपके और सृष्टि के तालमेल पर निर्भर करता है।
महान वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टाइन ने हमें बताया था कि हम इस समय केवल एक भ्रम में हैं। हम समय में विश्वास करते हैं क्योंकि हम अपने जीवन में चीज़ों को एक के बाद होते हुए देखते रहते हैं। आइंस्टाइन और क्वांटम भौतिक शास्त्री हमें बताते हैं कि ब्रह्मांड में हर चीज़ एक साथ हो रही है। अगर आप इस बात को समझ लें, समय का अस्तित्व ही नहीं है, तो आप देखेंगे कि आप भविष्य में अपने लिए जो भी चाहते हैं वह पहले से ही मौजूद है। सृष्टि को आपकी मनचाही चीज़ आपको देने में जरा भी समय नहीं लगता है। अपनी मनचाही चीज़ को पाने में जो भी देरी होती है, आपकी तरफ से ही होती है। आप यकीन करने में, जानने में और अपनी मनचाही चीज़ को अपने पास महसूस करने में समय लगा देते हैं। आप अपनी मनचाही चीज़ की फ्रीक्वेंसी पर देरी से पहुंचते हैं, इसलिए आपको वह चीज़ पाने के लिए समय लग जाता है। जैसे ही आप अपनी मनचाही चीज़ की फ्रीक्वेंसी पर पहुंचते हैं, आपको वह चीज़ मिल जाती है। हम अक्सर सोचते हैं कि यह काम छोटा है, यह तो जल्दी ही हो जाएगा या कुछ घंटों में ही हो जाएगा। दूसरी तरफ हम सोचते हैं कि यह काम बड़ा है, इसमें कई महीने या कई साल लग जाएंगे। यह वो नियम है जो हमने बनाए हैं, जबकि सृष्टि के लिए कोई नियम नहीं होते। सृष्टि के लिए कुछ भी छोटा या बड़ा नहीं होता, उसके लिए सब बराबर है। सृष्टि के मुताबिक किसी काम के लिए कोई समय और देरी नहीं होती। अगर आप अपने मन में अपनी मनचाही चीज को पाने की भावनाएं जगा लें तो सृष्टि जल्दी ही आपको आपकी मनचाही चीज दे देती है। हम अक्सर सोचते हैं कि ज़्यादा पैसा कमाने में समय लगता है, जैसे कि एक डॉलर छोटी सी राशि है, उसे कोई भी जल्दी से कमा सकता है। दूसरी ओर एक लाख डॉलर एक बड़ी राशि है और उसे कमाने में बहुत समय लगेगा। लेकिन शायद आपको इस बात का एहसास ना हो, बड़े-बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट एक लाख डॉलर एक मिनट में कमाते हैं। दोस्तों, आपके लिए भी सृष्टि के नियम वही हैं जो बड़े बिजनेसमैन के लिए हैं। अगर बड़े बिजनेसमैन एक मिनट में ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं तो आप भी कमा सकते हैं। फर्क केवल आपके और उनके सोचने के तरीके में है। बड़े बिजनेसमैन एक मिनट में लाखों डॉलर कमाने की फ्रीक्वेंसी पर हैं, जहां पर आप नहीं हैं, इसलिए आप कम समय में ज्यादा पैसा नहीं कमा रहे। अगर आप समय के बारे में अपने विचार बदल दें और यह जान लें कि किसी भी चीज को पाने के लिए समय का कोई महत्व नहीं है, तो अपने जीवन में जो भी चाहते हैं वह सब कुछ जल्दी ही पा सकते हैं। आपकी मनचाही जिंदगी पाने के लिए आपको ज्यादा लंबे समय तक इंतजार करने की जरूरत नहीं है। आपको केवल अपनी मनचाही जिंदगी की भावनाओं को अपने अंदर इसी समय जगाना है और बनाए रखना है जब तक कि आप उसे हासिल ना कर लें। तो दोस्तों, मुझे पूरी उम्मीद है कि Rhonda Byrne की बुक The Secret पर बना हुआ यह पहला पार्ट आपको बहुत पसंद आया होगा। मैं जल्दी आपके लिए इस वीडियो का दूसरा पार्ट लेकर आऊंगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। आपका समय शुभ हो।